अक्सर कर plinth beam construction के समय बहुत सारी गलतियां हो जाती हैं या कहीं कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार अपना थोड़ा पैसा और लेबर को बचाने के चक्कर में आपकी घर की मजबूती के साथ खिलवाड़ कर देते हैं। तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, चाहे आप घर खुद से बनवा रहे हो या फिर आप किसी कॉन्ट्रैक्टर या ठेकेदार से बनवा रहे हैं। अगर आप यह सब गलतियां नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आपका घर अच्छा और मजबूत बनेगा। चलिए दोस्तों, ज्यादा देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर एक, minimum size of plinth beam. साथियों, चाहे आप एक मंजिला घर बनाएं, दो मंजिला, तीन मंजिला या फिर चार मंजिला, इसमें आपके plinth beam का साइज नौ इंच बाई नौ इंच से कम नहीं होना चाहिए। आप चाहे तो इससे ज्यादा रख सकते हैं। वैसे आप नौ इंच बाई नौ इंच का साइज एक मंजिला और दो मंजिला घर के लिए रख सकते हैं। और अगर आप तीन मंजिला या चार मंजिला घर बनाना चाहते हैं तो इसमें आप नौ इंच बाई बारह इंच का साइज रख सकते हैं। वैसे plinth beam size के कंप्लीट डिटेल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट है minimum number of bar and minimum dia using in plinth beam. It means आपको कभी भी plinth beam में चार बार से कम बिल्कुल नहीं रखने हैं। चार बार से ज्यादा तो रख सकते हैं पर उससे कम नहीं। और हमारा I S code चार सौ छप्पन दो हजार के हिसाब से किसी भी आरसीसी बीम के टॉप के सरिया दस एम एम और बॉटम के सरिया बारह एम एम से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि बीम के टॉप को कंप्रेशन जोन कहते हैं और बीम का बॉटम टेंशन जोन कहलाता है। इसलिए हमेशा बीम बॉटम में टॉप के सरिये से बड़ा डाया यूज करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग या ठेकेदार यह गलती करते हैं कि plinth beam में आठ या दस एम एम का डाया दे देते हैं, जो कि घर की मजबूती के लिहाज से बिल्कुल गलत है। अब अगर आप खुद से घर बनवा रहे हैं तो इन बातों का तो ध्यान रखेंगे ही रखेंगे, पर अगर आप किसी ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर से काम करा रहे हैं तो आपको ज्यादा ध्यान रखना होगा। अब नंबर तीन, minimum steel grade using for plinth beam. It means आपको बीम में कम से कम एफ ई पाँच सौ ग्रेड का सरिया ही यूज करना है। अगर आप ज्यादा ग्रेड का सरिया यूज कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, पर आपको एफ ई पाँच सौ से कम ग्रेड का सरिया यूज बिल्कुल नहीं करना है। तो यह गलती भी न हो पाए, इस बात का भी जरूर ध्यान रखें। अब नेक्स्ट है minimum grade concrete use in plinth beam. मतलब दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर आप सिर्फ एक मंजिला या दो मंजिला घर बना रहे हैं तो आप एम ट्वेंटी यानी कि एक डेढ़ तीन के रेशो का कंक्रीट यूज करें, जिसमें आपका एक पार्ट सीमेंट होगा, डेढ़ पार्ट सैंड और तीन पार्ट एग्रीगेट यानी कि गिट्टी का रहेगा। और वहीं अगर आप तीन या चार मंजिल या फिर पांच मंजिल तक घर बना रहे हैं तो इसमें आपको plinth beam में एम ट्वेंटी फाइव यानी कि एक एक दो का रेशो का कंक्रीट ही यूज करना है। कंक्रीट करते समय इस बात का जरूर ध्यान रखें ताकि आपका प्लिंथ भी मजबूत बन सके। अब पांचवा नंबर है लैपिंग जोन और लैपिंग लेंथ। दोस्तों जब भी हम बीम में लैपिंग करते हैं तो टेंशन जोन में पैंतालीस से पचास डी तक लेते हैं और कंप्रेशन जोन में चौबीस से तीस डी तक। अब कंप्रेशन जोन क्या होता है और टेंशन जोन क्या होता है, तो साथियों जैसा आप देख पा रहे हैं बीम के टॉप में वो भी बीचों बीच वाले एरिया को ही कंप्रेशन जोन कहते हैं और बीम के दोनों साइड कॉर्नर पर टेंशन जोन कहलाता है।
तो बस अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि टॉप बार की लैपिंग आपको बीम के बीच में करना होता है और बॉटम बार की अगर लैपिंग करनी है तो वह आपको बीम के दोनों साइड कॉर्नर पर ही करना चाहिए। अब सिक्स नंबर है lapping bar should be provide alternately. It means आपको बीम के लैपिंग अल्टरनेट करके ही देना चाहिए। सभी लैपिंग एक जगह पर न दे तो इस बात का भी आपको जरूर ध्यान रखना है, क्योंकि इससे भी बीम की मजबूती पर फर्क पड़ता है। अब seventh number, minimum bar dia of stirrup should not be less than eight M M. मतलब दोस्तों आपको प्लिंथ बीम की स्टिरप या फिर रिंग उसका बार डाया आठ एम एम से कम का नहीं रखना चाहिए। कुछ कॉन्ट्रैक्टर या फिर ठेकेदार छह एम एम के बार डाया का स्टिरप या रिंग यूज कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। तो आपको ध्यान रखना है कि प्लिंथ बीम के स्टिरप का बार डाया आठ एम एम से कम न हो। अब नेक्स्ट है स्टिरप डिस्टेंस। दोस्तों एज पर I S code आपके स्टिरप की डिस्टेंस 150 एम एम यानी कि 6 इंच से ज्यादा बिल्कुल ना हो। वैसे आप ध्यान रखें कि जहां पर भी जंक्शन पॉइंट होते हैं, मतलब जहां पर बीम और कॉलम आता है, वहां पर आप रिंग की स्पेसिंग 4 से 5 इंच रखें, वह भी एल बाई थ्री तक दोनों ओर, और बाकी बीच के एरिया में आप 5 से 6 इंच तक रख सकते हैं। रिंग और स्टीरअप की स्पेसिंग का आपको जरूर ध्यान रखना है, जो कि प्लिंथ बीम की मजबूती के लिहाज से अच्छा रहता है। अब number 9, minimum hook length of stirrup. साथियों सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि स्टीरअप कुछ ऐसे बनेगी जैसे आप देख पा रहे हो, और स्टीरअप का हुक आपको 135 डिग्री पर ही बेंड करना है। इस हुक की लेंथ आप 3 इंच तक रख सकते हो, यानी कि लगभग 80 एम एम तक आपकी इस हुक की लेंथ रखनी चाहिए आपको। ज्यादातर बार बेंडर स्टीरअप बनाते हुए हुक को 90 डिग्री पर ही मोड़ते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अब नंबर 10 है stirrup hook position should be alternate. It means stirrup देते हुए आपको ध्यान रखना है कि हुक की पोजीशन अल्टरनेट हो और वह भी ऊपर की ओर, और आपकी एक हुक एक साइड रहेगी और अगली हुक आपकी दूसरी साइड होगी। तो कुछ ऐसे है जैसे आप देख पा रहे हो आपकी हुक की पोजीशन रहनी चाहिए। अब नंबर 12 है शटरिंग ऑफ प्लिंथ बीम। साथियों कॉन्ट्रैक्टर अक्सर कर शटरिंग करने में यह गलतियां करते हैं। कुछ कॉन्ट्रैक्टर तो ब्रिक वॉल की शटरिंग भी कर देते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि ब्रिक कंक्रीट की सैलरी को ऑब्जर्व कर लेती है, जिससे प्लिंथ बीम कमजोर हो सकता है। इसलिए आप शटरिंग हमेशा लोहे की या फिर प्लाई बोर्ड की ही करें, और शटरिंग करते हुए प्लिंथ बीम की लाइन लेंथ और विड्थ का प्रॉपर ध्यान रखें, क्योंकि जैसा आप शटरिंग बीम को शेप देंगे वैसे ही आपका बीम बनकर निकलेगा। इसलिए आप शटरिंग करते समय जरूर ध्यान रखें कि आपकी शटरिंग प्रॉपर अच्छे ढंग से की गई हो। अब नेक्स्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट है कवर ब्लॉक। साथियों कॉन्ट्रैक्टर या फिर मैसन अक्सर कर यहाँ पर मिस्टेक कर देते हैं, वह बिना कवर ब्लॉक दिए ही बीम की कंक्रीट करवा देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको ध्यान देना है कि बीम में प्रॉपर तरीके से कवर ब्लॉक दिया जाए। अब 14 नंबर आता है डिशटरिंग ऑफ प्लिंथ बीम।
साथियों, plinth Beam की डिशटरिंग आप 2 दिन के बाद ही करें, यानी कि plinth Beam कास्टिंग के आप 48 घंटे के बाद ही plinth Beam की डिशटरिंग करें। अब नेक्स्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है plinth Beam क्यूरिंग। दोस्तों, आपको plinth Beam की प्रॉपर तरीके से क्यूरिंग करनी चाहिए। अगर आप सर्दियों के मौसम में हैं तो आप कम से कम दिन में 2 से 3 बार क्यूरिंग करें और गर्मियों के मौसम में कम से कम 5 से 6 बार दिन में क्यूरिंग करते रहे, वह भी कम से कम 7 से 10 दिनों तक। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि plinth Beam की क्यूरिंग आपको प्रॉपर तरीके से करनी चाहिए, क्योंकि अक्सर कर लोग इसको अवॉइड करते हैं और वह plinth Beam डालने के 1 या 2 दिन बाद ही ऊपर का काम स्टार्ट कर देते हैं, जो कि गलत है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप plinth Beam डालें तो उसके बाद 7 से 10 दिनों तक उसकी अच्छी तरह से तराई करें, ताकि वह अपनी मजबूती को अच्छी तरह से गेन कर सके। अब 16 नंबर है plinth Beam हाइट। साथियों, अक्सर कर देखा गया है कि लोग plinth Beam की हाइट कम रख लेते हैं, जिस वजह से उन्हें बाद में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आप plinth Beam की हाइट अपने फ्यूचर रोड प्लान को देखकर ही करें। इट मीन्स आपके मकान के जो बाहर की मेन रोड है उसको देखकर ही आप अपने घर की हाइट को डिसाइड करें, ताकि आपका घर कम से कम 2 से 3 फीट तक ऊपर रहे। अब नेक्स्ट है plinth Beam फिलिंग। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि plinth Beam का काम होने के बाद उसमें आपको मोरूम, सैंड या फिर सोयल कुछ इसी तरह का मटेरियल फिल करना होता है, तो वह आप एक ही बार में फिल न करें। अगर आप एक बार में ही फिल कर देते हैं तो उसके बाद 1 या 2 साल में ही आपका फर्श बैठने के चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि यह मटेरियल कुछ टाइम के बाद सेटल होने लगता है। तो इससे बचने के लिए आप 2 से 3 बार में फिलिंग मटेरियल को फिल करें और फिर आप उसमें अच्छी तरह से या तो पानी छोड़ दें या फिर आप सोयल कॉम्पैक्टर की मदद से उसे अच्छी तरह से सेटल करें। ऐसा करने से इन फ्यूचर फ्लोर सेटल नहीं होगा और आपके फ्लोर में कभी भी क्रैक्स देखने को नहीं मिलेंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों, मैं आपके लिए इस चैनल पर ऐसी ही घर बनाने से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस लेकर आता रहता हूं। अगर आपको घर बनाने से रिलेटेड कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और जाते जाते प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर आप मेरे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।